इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Trio Denquit Syrup हर्बल सामग्री कैरिका पपीता, Tinospora cordifolia, Azadirachta indica, Ocimum basilicum, Trigonella foenum foenum, जौ वल्गरे और प्यूनिका अनार के साथ एक अद्वितीय, नवीन, प्रभावी और अच्छी तरह से सहन करने वाली डेंगू रोधी चिकित्सा है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, डेंगू बुखार के प्रबंधन में लापता मॉड्यूल को ठीक करने का विशिष्ट उपाय। दो, कैरिका पपीता को व्यापक रूप से डेंगू बुखार के लिए प्राकृतिक प्रबंधन के रूप में जाना जाता है। तीन, डेंक्विट प्रतिरक्षा प्रणाली के निर्माण और संक्रमित जीवों के खिलाफ शरीर की रक्षा में बहुत सहायक है। चार, डेंक्विट में पोषक तत्वों और यौगिकों का जटिल मिश्रण प्लेटलेट गिनती में वृद्धि का कारण बन सकता है। पाँच, इसमें तीव्र और जीर्ण बुखार में एनाल्जेसिक, ज्वरनाशक और सूजन रोधी प्रभाव होते हैं और अधिक रक्त कोशिकाओं के उत्पादन को उत्तेजित करके शरीर की रक्त प्लेटलेट गिनती को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाने की अद्वितीय क्षमता होती है। छह, ये कमजोरी, चक्कर आना और थकान जैसी अनीमिया स्थितियों को रोकने और नियंत्रित करने में मदद करता है, साथ ही सामान्य मानव रक्षा तंत्र को मजबूत करने में भी मदद करता है। सात, डेंक्विट सूजन और संक्रमण के खिलाफ समग्र प्रतिरक्षा शक्ति को बढ़ा सकता है और सफ़ेद रक्त कोशिका यानी कि डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट काउंट बढ़ा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।